नमस्कार दोस्तों, लड़ाइयां विचारधारा से लड़ी जाती और ये लड़ाइयां सत्ता रहने या सत्ता जाने से नहीं होती, ये सत्ता पाने से भी नहीं होती। ये बात मैं नहीं कहता हूं, गांधी जी कहते थे विचारधारा जीवित रहनी चाहिए। और ये विचारधारा की जब हम बात करते हैं तो आदिकाल से भारत के और भारत के बाहर के तमाम सारे यदि हम महापुरुषों के नाम लेंगे जिनके कारण तमाम क्रांतियां हुई उनके नाम लेंगे तो वो भी यही कहते। आप याद करिए सुकरात को। सुकरात ने जहर का प्याला पीना स्वीकार किया था, माफी मांगना स्वीकार नहीं किया था, क्योंकि वो कहते थे आज अगर मैंने माफी मांग ली और गलत के आगे झुक गया तो मेरा जीवन जरूर बच जाएगा, मेरे लोगों का सब कुछ बच जाएगा, लेकिन मैं और मेरी पीढ़ियां मुझे माफ नहीं करेंगे। और यही हुआ, सुकरात ने जहर का प्याला पिया, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन फिर उनके विचारों ने वो क्रांति की कि पूरा यूनान हिल गया। ये वही यूनान है जिसने भारत पर भी आकर के तमाम सत्ता स्थापित की थी और हमने तमाम आक्रमण झेले। इतिहास गवाह है, चाहे शक हो, हूण हो, सुंख हो, यूनानी हो, मुस्लिम्स हो, ब्रिटिश हो, जर्मन हो, फ्रांस हो, पुर्तगाली हो, सबने आकर के तो हमारे यहां शासन किया। और उधर यदि आप देखेंगे तो चीनी साइड के लोगों ने भी हम पर शासन किया है। तो हमारे ऊपर तमाम अटैक हुए, तमाम धर्मों के अटैक हुए, चाहे बौद्ध धर्म का अटैक हो, चाहे मुस्लिम धर्म का अटैक हो, चाहे आज का जो हिंदू धर्म है उसका अटैक हो, इस तरह के तमाम हुए। लेकिन मूल विचारधारा वेद की थी, वैदिक थी, वो रही। और आज भी दुनिया में माना जाता है कि वैदिक ग्रंथों में जो लिखा है वो साइंटिफिक है और वो साइंस में प्रमाणित भी होता है। तो आज जब ये लड़ाई चल रही हो तो तमाम लोग, आज मैं क्यों विचारधारा की बात कर रहा हूं, क्योंकि राम मंदिर का जो ट्रस्ट है, राम तीर्थ ट्रस्ट जो भी उन्होंने बनाया है, उस ट्रस्ट के सचिव हैं आरएसएस के चंपत राय। वो कहते हैं राम मंदिर सिर्फ रामानंद संप्रदाय का है, यह ना तो शिव को मानने वाले शैव संप्रदाय का है, ना शाक्त संप्रदाय का है, ना आर, जो है आर्य समाजियों का है, और ना ही ये किसी और का है। ये सिर्फ रामानंद संप्रदाय का है, यानी इसमें कृष्ण भी नहीं आते हैं। तो आप इससे समझ सकते हैं जो गोरखनाथ संप्रदाय है वो रामानंद संप्रदाय का घुर विरोधी रहा है। तो ऐसी स्थिति में आप ये समझिए, यदि रामानंद संप्रदाय का है तो फिर राम सबके कैसे हो सकते? और राम को जब हम बात करते हैं सबके राम होने की, तो हमें इस आधार पे बात करते हैं कि राम कोई दशरथ पुत्र राम नहीं है, ये बात बड़ी स्पष्ट है। राम कण कण में व्याप्त है, वो राम वो अलग है, और जो दशरथ के घर, राजा दशरथ के यहां पैदा हुए, वो राम अलग है। इस बात को डिफाइन करता है हमारे धर्म ग्रंथ। बहरहाल हम इस पे बात करें तो ये विचारधारा की लड़ाई है, ये सतत चलती रहेगी। लेकिन हमने भारत में ही देखा है, देश की आजादी के पहले एक विचारधारा थी, वो लड़ाई लड़ी जा रही थी कि हमें देश को आजाद कराना है, उसकी लड़ाई लड़ी है। आप याद करिए, महात्मा गांधी ने चंपारण में जब इस देश के आम जन को उस लड़ाई से जोड़ने की शुरुआत की, नील की खेती से जो प्रभावित हो रहे थे उन किसानों के यहां से जब शुरू किया, तो यह एक विचारधारा थी और वो विचारधारा आगे बढ़ी, उस समग्र देश को एक साथ जोड़ने में सफल हुई। और उसका नतीजा आप देखिए, यदि आप चौरी चौरा कांड को ही देख लीजिए तो उस कांड में मरने वाले और मारने वाले दोनों हिंदू थे, हर जाति के थे, कोई यादव था, दोनों तरफ यादव थे, दोनों तरफ ब्राह्मण थे, दोनों तरफ मुस्लिम थे, दोनों तरफ क्षत्रिय थे, दोनों तरफ और दूसरे लोग थे। तो यानी अंग्रेजों के साथ भी जो खड़े थे वो भी हमारी जाति और धर्म से जुड़े हुए थे, और इधर भी जो खड़े थे वो भी थे। लेकिन लड़ाई तो विचारधारा की थी, और विचारधारा के कारण जो वो क्रांति हुई उसके नतीजतन तमाम लोग मारे गए और तमाम हमारे लोगों को फांसी दी गई। जो फांसी दी गई उसमें भी हमारे हर जाति हर धर्म के लोग थे। तो इससे आप समझ सकते हैं। यही स्थिति कमोवेश यदि आप जलियांवाला बाग कांड देखें तो उसमें जनरल डायर सिर्फ आदेश देने वाला था, गोली चलाने वाले सारे हिंदू और सिख थे।
और मरने वाले सारे हिंदुस्तानी। वो सभी जातियों से थे, सिख भी थे, हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, सब थे, मनिया भी थे, क्षत्रिय भी थे, ब्राह्मण भी थे। पूरी लिस्ट देख लीजिए, आप समझ जाएंगे। तो कहने का अर्थ है कि विचारधाराओं से लड़ाई लड़ी जाती है। जब जब जाति धर्म के नाम पे लड़ी जाएगी तो निश्चित रूप से गलत। आप इसको एक बड़ा सुंदर सा उदाहरण मेरे पीछे लगी तस्वीर से देख सकते हैं। बड़ी अद्भुत तस्वीर है। सरदार वल्लभ भाई पटेल पिछड़ी जाति से आते, महात्मा गांधी वैश्य बनिया समुदाय से थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू ब्राह्मण थे। इन सब के बाद में जिस तरीके से उन्होंने लड़ाई लड़ी, एक होकर के लड़ी, यह संदेश है कि देश सबको जोड़कर ही बनता है, किसी एक को काट कर नहीं बनता है। मौलाना आजाद साहब मुस्लिम थे, लेकिन इस हिंदुस्तान के लिए लड़े। वहीं दूसरी तरफ तमाम से राजे रजवाड़े जो राजपूतों के थे, वो जाकर के समझौता पाकिस्तान के साथ मिलने का कर लेते हैं। इसके उदाहरण मौजूद हैं, इसके भी उदाहरण मौजूद हैं कि कैसे जिन्ना और सावरकर एक होकर के खेल खेल रहे थे, हमें लड़ा रहे थे और अपनी सत्ता स्थापित करने का खेल रच रहे थे। तो ये सारे उदाहरण मौजूद हैं। ये जब इतने उदाहरण मौजूद हों तो फिर हम लड़ किस बात के लिए रहे? हम लड़ इंसाफ के लिए रहे। आज rahul gandhi एक विचारधारा के लिए लड़ रहे हैं जिसमें सभी धर्मों, सभी जातियों, सभी को न्यायिक हक मिलना चाहिए, राजनैतिक भी, आर्थिक भी, सामाजिक भी। किसी के ऊपर कोई अत्याचार नहीं होना चाहिए। आप याद करिए, राजीव गांधी सत्ता में थे, तमाम मुस्लिम संगठनों ने शोर मचाया, गुट बना करके लड़ाई लड़ी और वो किया। अंततः सरकार ने कहा कि ठीक है, यदि इनकी इच्छा है, यही चाहते हैं, तो शाहबानो केस में फैसला पलटा गया। उसको लेके आज तक राजीव गांधी पर दाग लगाया जाता। वहीं दूसरी तरफ हिंदू संप्रदाय के लोग की जितनी जगह है मस्जिद के बाहर, उतने में ही हमारा मंदिर बन जाए, हमें उसमें कोई आपत्ति नहीं है, हमें वही जगह दे दीजिए। राजीव गांधी उसको भी तैयार हुए, यानी दोनों को संतुष्ट करना चाहते थे। लेकिन नफरत कभी संतुष्ट नहीं होने देती, वो आपको बदनाम कराती। कोई आपको कहता है आप मंदिर विरोधी है, कोई कहता है आप मुस्लिम विरोधी, जबकि आप दोनों का भला करना चाह रहे थे, दोनों के भावनाओं का ध्यान रखना चाह रहे थे।
तो जब यह होता है तो निश्चित रूप से दुखद स्थिति होती है कि आपके कारण, आपकी सब कारणों से वो बदनाम होते हैं और उसके बाद ये सारी स्थितियाँ होती हैं। तो जब ये हालात होते हैं तो लगता है कि आप कौन सा देश बनाना चाहते हैं। आप एक जगह खड़े हो, ये आप याद करिए, आजादी के बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सोशियो इकोनॉमी अडॉप्ट किया, यानी उन्होंने पूंजीवाद अडॉप्ट नहीं किया कि पूंजीपतियों को ही बढ़ावा मिले और छोटे मर जाए, नौकर बन जाए। उन्होंने कहा कि नहीं, सबको हक मिलेगा, पूंजीपति भी मालिक बनेगा और गरीब से गरीब आदमी भी मालिक बनेगा और हर जाति धर्म का बनेगा। उसके लिए नीतियां बनाई। लेकिन कथित समाजवादियों ने पूंजीपतियों के साथ मिलकर, राजे रजवाड़ों के साथ मिलकर, सोचिए, इस देश को समाजवाद का नाम दिया और फिर जातियों में लड़ाना शुरू किया। स्थिति क्या हुई? इतनी विकराल स्थिति हो गई कि सन सतहत्तर आते आते जो है वो इंदिरा गांधी सरकार जिसने पाकिस्तान को दो टुकड़े कर दिए थे, चाइना को हरा दिया था, तमाम सारे विश्व में अपना झंडा लहरा दिया था, पूरी दुनिया के सवा सौ देश इंदिरा गांधी के सामने खड़े होकर उन्हें सलामी देते थे। उस स्थिति में उस विश्व गुरु बने देश को उन्होंने हराने का काम किया, क्योंकि उससे अमेरिका खुश हो रहा था। और जब यह खेल हुआ तो निश्चित रूप से उनके लिए सामने खड़ा था, संकट खड़ा था। फिर पिछड़ों का, दलितों का, मुसलमानों का, इनका सबका एक बनाया गया। और जिस तरीके से बांटने की कोशिश की गई, सिखों को बांटने की कोशिश की गई, और ये सब खेल हुए, नतीजतन इंदिरा गांधी तो इस दुनिया में नहीं रही, लेकिन राजीव गांधी ने आने के बाद में जो डेवलपमेंट के काम किए, जिस तरीके से देश को जोड़ा, जिस तरीके से अरुणाचल प्रदेश चीन से छीन कर मिलाया, नेफा को खत्म किया और आगे बढ़े, श्रीलंका से लेके सब जगह हमने झंडे गाड़ दिए, अपने प्राणों की आहुति दी। लेकिन जो सरकार आई यह कह के मंडल कमंडल का नाम लेकर के, और मंडल कमंडल वाले एक साथ बैठ करके सरकार बना लेते हैं, और उसके बाद अन्याय शुरू होता है। कश्मीरियों के साथ अन्याय होता है, इधर अन्याय होता है तमाम पिछड़ों के साथ, दूसरों के साथ में, और जो ये ड्रामे किए गए इन सब का नतीजा ये हुआ कि देश बंटने लगा, जातिवाद और बढ़ गया, धर्मवाद और बढ़ गया, नफरत और बढ़ गई।
फिर आया कि नहीं, हम डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट पर ही काम करेंगे। कांग्रेस की सरकार आई, उसने डेवलपमेंट को फिर से अडॉप्ट किया, फिर से वैश्विक आर्थिक मजबूती की दिशा में काम किया। मनमोहन सिंह ने बतौर वित्त मंत्री बड़े सारे सुधारों को शुरू किया। नतीजा यह हुआ कि देश में सोशियो कैपिटलिज्म की जो शुरुआत हुई, उसने और बड़ा मुकाम हासिल किया। फिर अटल जी की सरकार आई, फिर से एक बार वही चीजें धीरे धीरे पनपने लगी, तमाम ड्रामे होने लगे। अंततः फिर देश की अर्थव्यवस्था गर्त में जाने लगी। फिर से उसे उठाने के लिए किस तरीके से शुरुआत की गई और 2004 में जब मनमोहन सिंह की सरकार बनी तो फिर से हम एक आर्थिक महाशक्ति बनने की दिशा में चले, आगे बढ़े। करोड़ों करोड़ लोगों को हमने गरीबी रेखा से ऊपर किया, सारी चीजें करके आए। फिर उसके बाद में लगा कि नहीं, इससे तो देश मजबूत हो जाएगा, तो तमाम वैश्विक शक्तियों ने उसे कमजोर करने का खेल किया और narendra modi ने चाइना की मदद लेकर के, इजराइल की मदद लेकर के और जिस तरीके से पूरा अमेरिका की मदद से खेल हुआ, मनमोहन सिंह सरकार को डराया गया, तमाम तरह से बदनाम किया गया और ड्रामे किए गए और उन सब का नतीजा हुआ एक नफरत वाली सरकार। ऐसी नफरत की आ गई कि नफरत की पराकाष्ठा हो गई, क्योंकि पूर्ण बहुमत से आ गए। धीरे धीरे बहुमत बढ़ता गया और नफरत भी बढ़ती गई। आज नफरत में जलता हुआ देश है और उसमें आग में घी का काम किया जा रहा है। अब हिंदू धर्म को कैसे बांटा जाए, तो कोई कहता है ये रामानंद संप्रदाय का मंदिर है, कोई कहता है इसका है, कोई कहता है उसका है। चलिए जिसका भी है आप उसको दीजिए ना, उसका काम है तो रामानंद संप्रदाय के साधुओं को, संतों को दे दीजिए, वो अपना बनाएंगे, करेंगे। आप कौन होते हैं? लेकिन नहीं साहब, रखेंगे हम अपने हाथ में लगाम। क्यों? क्योंकि उससे ही तो हमारी सत्ता आती है, उससे ही तो हम नफरत पैदा करते हैं, उसके ही जरिए तो हम झूठ फैलाते हैं। आज जब इन झूठ, नफरत सबसे लड़ने का वक्त आया है, आर्थिक सामाजिक विषमताओं से लड़ने का वक्त आया है, और जब विचारधारा की बड़ी लड़ाई लड़ने का वक्त आया है और rahul gandhi उस विचारधारा की लड़ाई की जब अगुवाई कर रहे हैं, कांग्रेस अगुवाई कर रही है, तो उस स्थिति में तमाम वो छिछले दल जिन्होंने जाति के आधार पे, धर्म के आधार पे और दूसरी नफरत के आधार पे पूंजीपतियों की मदद से अपने आप को खड़ा किया था, वो आज फिर खेल कर रहे हैं।
कहीं uttar pradesh में हो तो समाजवादी पार्टी अपने ढंग से कि नहीं, हम ऐसे नहीं, इतने लड़ेंगे, इतना करेंगे, इस पे अपने स्वार्थ उसे सबसे पहले दिखाई देते हैं, विचारधारा दूर हो जाती है। यदि हम बिहार जाते हैं तो वही नीतीश कुमार जो विपक्षी एकता की अगुवाई की बात कर रहे थे, आज वो कहते हैं नहीं नहीं, हम तो इतने पे लड़ेंगे और ये करेंगे और वो करेंगे, उसको लेके खींचतान शुरू कर देते हैं। उधर ममता बनर्जी जो पूंजीपति और उसके गठजोड़ में, नफरत के गठजोड़ से सरकार चला रही हैं, वो जिस तरीके से वहां पर अराजकता के हालात हैं, उन हालात के बावजूद वो जिस तरीके से खेल कर रही हैं, उस खेल से फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलता है, चाहे बंगाल में हो, चाहे बिहार में हो, चाहे uttar pradesh में हो। और इसके बाद यदि हम और आ जाते हैं दक्षिण में, तो वहां पर भी कमोबेश इस तरह की स्थिति देखने को मिलती है। ये लोग भूल जाते हैं कि आज मौजूदा हालात क्या है। यदि हमें हालात से लड़ना है तो निश्चित रूप से हमें सीटों से ज्यादा इस पर बात करनी होगी कि कैसे हम एक मजबूत सरकार बना सके और उसके लिए विचारधारा की सरकार बने, ना कि स्वार्थों की सरकार। और वो विचारधारा वही हो कि सबको आर्थिक न्याय मिले, सबको सामाजिक न्याय मिले, सबको राजनीतिक न्याय मिले, इसकी लड़ाई। तो यह लड़ाई जब हो, और ये लड़ाई आज इसलिए जरूरी है, इसका एक उदाहरण बताता हूं। भारत सरकार पर 205 लाख करोड़ रुपए का कर्ज हो चुका है। चाइना के साथ हमारा जो व्यापार घाटा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और देश कर्ज के गर्त में जा रहा है। ऐसी स्थिति में narendra modi सरकार एक साल के भीतर 12 टन सोना बेच देती है, 12 टन सोना बेच देती है। तमाम हमारे देश की कंपनियां और तमाम सारी चीजें बेच देती है, तमाम चीजों को प्राइवेट करती है, और उसके बाद भी कर्ज बढ़ रहा है और कहते हैं डेवलपमेंट हो रहा है। तो डेवलपमेंट क्या होता है? डेवलपमेंट ये होता है कि चंद पूंजीपतियों के इशारे पे जंगलात काटे जा रहे हैं। मोदी के चहेते पूंजीपति के लिए छत्तीसगढ़ में पूरे जंगलात काट दिए गए, 3 लाख पेड़ काटे जा रहे हैं। इसी तरीके से आप यदि जाएंगे आगे दूसरे उनमें, तो वहां पर भी हो रहा है, 8.5 लाख से अधिक पेड़ काटने का अनुमति दे दी गई है निकोबार में।
तो एक तरफ पूरी पूंजीपतियों को भी सौंप रहे हैं, दूसरी तरफ देश को कंगाल कर रहे हैं, देश की संपत्तियां हो, देश की जो तमाम तरह से जो उपज है, खनिज है, सारी चीजों को बेच रहे हैं। जब देश बेच रहे हो, उस स्थिति में इसको बचाने की लड़ाई लड़नी है या इसको बेचने वालों को समर्थन देने की लड़ाई लड़नी, नफरत फैलाने वालों के साथ खड़ा होना है या उनको, उनके नफरत को खत्म करने वालों के साथ में, प्रेम और मोहब्बत वालों के साथ खड़ा होना, रोजगार देने की बात करनी है या मंदिर के सामने भिखारी बनाने की बात करनी है। फैसला तो आपको करना है, लेकिन ये चंद नेता, चंद राजनीतिक पार्टियां अपने सिर्फ स्वार्थ की बात कर रही, वो देश की बातें नहीं कर रही। राज्यों के चुनाव होते तो हम कहते कि हाँ ठीक है, आप अपने स्टेट को लड़िए, लेकिन आज देश की बात, पूरी दुनिया में भारत की जो दशा हो रही है वो बद से बदतर है। हम सिर्फ भिक्षु बन के रह गए हैं, हम उपभोक्ता बन के रह गए हैं। ऐसी स्थिति में संकट की हालत है, तो उस स्थिति में देश को बचाने की लड़ाई है। तो ये विचारधारा की लड़ाई है। ये सत्ता अकेले से नहीं होती, सत्ता आएगी जाएगी, लेकिन विचारधारा रहनी चाहिए। तो यदि आपको मोहब्बत की विचारधारा चाहिए तो आपको कांग्रेस और rahul gandhi के विचारों के साथ खड़ा होना पड़ेगा, उसे वोट भी देना पड़ेगा। और यदि नफरत की विचारधारा के साथ खड़ा होना चाहते हैं, देश को बांटने और बेचने की विचारधारा के साथ खड़े होना चाहते हैं, तो narendra modi के साथ खड़े हो। लेकिन पहचानना होगा इन बीच वालों को, जो मौका परस्त हैं, जो पाले भी बदलते हैं, जो अपने को बचाने के लिए अपने लिए सिर्फ लड़ते हैं, अपने लिए करते हैं। यदि इनको आप पहचान गए तो वास्तविक लड़ाई तभी जीती जा सकती है। फैसला आपका है, क्योंकि ईवीएम आपके दिमाग में है, कहीं और गड़बड़ नहीं। जय हिंद।